कि हलो कैसे हो सब आज हाजिर है हम आपके बीच यक और लेक्षर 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 जो मैट्राइस से रिलेटेड है और हम मैट्राइस को पर चर्चा करेंगे लास 12 के कॉमर्स में भी है और आई-सी के बच्चों को भी पढ़ना होगा अप्लाइड मैथ में भी ऐसी देसी व मैट्रेक्स इसे चाप मैट्रेक्स भी बोल सकते हैं किया उससे में का सकते है मैट्रिक्स है क्या भी मैट्रेक्स कुछ नहीं है किसी भी नंबर को किसी भी फंक्शन को या किसी भी कॉंप्लेक्स नंबर को एक ओर्डर में एरेंज करना को हम मैट्रिक्स बोलते हैं अगर हम सीधी सी लैंगवज में इसके डेफिनेशन को समझाएं तो लिखा किया डेफिनेशन मैट्रिक्स इस एरेक्टेंगूलर अरे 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 इस नंबर इन रोज और कॉलम सीधी सी बहासा में मैट्राइसिस का में ये निकलता है कि किसी भी पर्टिकूलर नंबर को वह नंबर चाहे रियल हो चाहे वह कॉंप्लेक्स नंबर हो चाहे वह कोई फंक्सन हो और आप उसे एक बॉक्स के अंदर रखेंगे रक्टांगूलर आयतकार बॉक्स मतलब मैं कहना यह चाह रहा हूं कि इस तरह का हम एक बॉक्स बनाएंगे और इस बॉक्स के अंदर हमें इस नंबर को सेट करना है एक ओडर में जैसे वह ओडर रॉ में रहेंगे और कॉलम में सबसे पहले चीज़ तो हमें इस समझना है कि रॉ क्या होती है कॉलम क्या है जब भी आप किसी चीज़ को और जब भी किसी भी चीज को आप भर्टिकल फॉर्म में रखते हैं, सीधा रखते हैं, स्ट्रेट रखते हैं, उसे कॉलम बोलते हैं आप सभी बच्चों को यतना ज़रूर याद होगा, रिमेंबर होगा, याद होगा, कि जब आपकी स्कूल की प्राथना का प्रियर का जो लाइन लगता था, उसमें सारे बच्चे ऐसे एक दूसरे के पीछे खड़े होते थे मान लिजिए, ये क्लास वन का बच्चा खड़ा हुआ है, उसी तरह क्लास टू, क्लास थ्री, क्लास ओर के बच्चे खड़े होते थे तो ये जो हमारे बच्चे class 2 के खड़े हो रहे है जिसमें सिर्फ class 2 के ही बच्चे है ये हमारे column में खड़े हो रहे है straight line में vertical खड़े हो रहे है फिर हमारे 3 के बच्चे खड़े होंगे फिर हमारे 4 के बच्चे खड़े होंगे तो ये सारा जो नमबर निकल के आ रहा है हर क्लास के बच्चे का जो अरेंजमेंट हुआ है सीधा ये सब हमारे लिए कॉलम है लेकिन जब हम इन्ही चीजों को होरिजेंटल चेक करते हैं तो एक रो के अंदर क्लास 1 का भी बच्चा है, क्लास 2 का भी बच्चा है, क्लास 3 का भी बच्चा है, क्लास 4 का भी बच्चा है तो जो होरिजेंटली लाइन बनती है जिसमें हर क्लास के बच्चे इन्वाल्ब हो रहे हैं वो हमारे लिए रॉ बनता है और जब हमें straight line में बच्चों को खड़ा करते हैं तो सिर्फ हमें एक ही class का बच्चा देखने को मिलता है जिसे हम column बोलते हैं तो इसी तरह का एक rectangular box बनाना है और इसी में आपको real number, complex number या function लिखने हैं और इस number को जिसे हम लिखने वाले हैं जिसे मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो जो मैंने यहाँ पर horizontal जो मैंने यहाँ पर line बनाया horizontal जो मैंने line बनाया यह line मेरा row कहलाएगा लेकिन अगर आप गौर से देखेंगे जो मैंने यहाँ पर 1 और 4 की line बनाई यहाँ पर जो मैंने 2 और 5 का line बनाया और यहाँ पर जो मैंने 3 और 6 का vertical line बनाया यह मेरे लिए कहलाता है sorry columns तो किसी भी real number complex number function को एक इस तरह के box में डालके और फिर उसे arrange करना horizontal line में और सीधा vertical line में इसी arrangement को हम matrix बोलते हैं इस box के अंदर यह जो सारे हमारे elements लिखे गए है 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह जो इसके अंदर लिखे गए है इसे या तो हम elements बोलते है या इसे हम entry बोलते है आप 15 अगस 26 जनवरी का parade देख लीजिए लाल किले पर जो हमारे army के जमान, air force के जमान जो कतारबद हो के parade करते हैं उसमें भी आपने देखा होगा row और column के तोर पे वो parade होती है तो वो भी एक तरह का matrices का ही example है तो हमने definition में पढ़ा कि matrices कुछ नहीं है correct angular array है, एक box है जिसके अंदर हमें real number को या complex number को या function को row और column में लिखना होता है इसे हम generally matrices बोलते हैं यहां तक उमीद करता हूँ इस बाते समझ में आ रही होंगी जो भी बच्चा इस वीडियो को देखेगा अब हम थोड़ा सा इससे आगे बढ़ते हैं generally जब हम matrix लिखते हैं तो उस matrix को एक capital letter से indicate किया जाता है चैब उसे A नाम दे दीजिए B नाम दे दीजिए या C नाम दे दीजिए जो नाम देना है अब दे सकते हैं matrices को हम generally जो indicate करते हैं वो capital letter से indicate करते हैं दूसरे सीज़ जब भी हम कोई matrices लिखते हैं हम उसे enclosed करते हैं एक box में बंद करते हैं इस box को rectangular era बोला जाता है array बोलते हैं एक area होता है जिसके अंदर जब आप इस तरह के कोई line लिखते हैं होरिज़न्टल इसे हम raw बोलते हैं जब हम इस तरह के कोई line लिखते हैं तो इसे हम column बोलते हैं vertical ये मेरा जो line है horizontal है ये तीनो line horizontal है और ये सभी line vertical है तो यहां पर जो aim matrices बना वो एक box के अंदर आते हैं ध्यान से देखेंगे तो एक element यहां रहेगा एक element यहां रहेगे एक element यहां रहेगा एक element यहां रहेगा ये चार element एक raw में आया है एक horizontal line में आया है उसी तरह फिर चार elements आयेंगे और फिर हमारे चार elements आयेंगे तो ध्यान से देखोगे तो three yellow line में डाला हूँ जो हमारे three yellow line है ये सभी हमारे लिए जो बनेंगे वो raw बनेंगे और यहां पर जो मैं pink orange color का जो चार line लिया हूँ ये चार हमारे लिए क्या बोलेंगे column बनेंगे तो सही डंग से देखा जाये तो इसके अंदर हमारे पास one two three four five six seven eight nine ten eleven और twelve टूइलव एलिमेंट्स हैं टूइलव मेंबर हैं टूइलव मेंबर को एक box में अरेंज कर रहे हैं इस अरेंज करने की process को ही matrices बोली जाती है अब example के तोर पे अगर कुछ सी समझें तो मान लिया कि ऐसा बोला कि एक रीता नाम की लड़की है और एक काजल नाम की लड़की है रीता के पास फूर बुक्स हैं थ्री कॉपी, कॉपीस, टू पेन और वन पैंसिल और इसे कोई बोलेगा कि एरेंज करके दिखाईए इसे आप मेल्टराइसेस में कैसे लिखेंगे तो मान लिया आप केप्टल लेटर में डोन इंडिकेट कर देजिए कि ए एक मेल्टराइसेस है मेल्टराइसेस मतलब कुछ नहीं, एक रेक्टंगुलर एरिया है जिसके अंदर आपको रीता और काजल के बाद जो भी आर्टिकल से उसको एरेंज करना है अब उसे आप एरेंज करेंगे 4, 3, 2, 1, 6, 4, 3, 2 ऐसे लिखने का मतलब हुआ कि आप मेल्टराइसेस के ये जो यहांपर आपका line, ये वाला जो line horizontal गया है ये आपके लिए rows बनेगा, rows one उसी तरह ये वाली जो line आपकी horizontal गई है ये आपके लिए बनेगा, row two अगर उसी तरह हम इस box को यहांपर देखे चार जो हमारे vertical line यहांपर बन रहे है ये चारो वर्टीकल लाइन अपने आप में क्या बन जाएंगे कॉलम्स बन जाएंगे तो उमीद करता हूँ कि डेफिनेशन आपको अच्छे से समझ में आया होगा अभी डेफिनेशन की और कुछ बाते करेंगे लेकिन जो सिंपल लैंग्वेज की बाते थी वो हम यहां तक खतम करते हैं कि मेंट्राइसेस होता क्या है एक रक्टांगुलर बॉक्स है जिसके अंदर हम इसे एरेंज करते हैं अब थोड़ा सा इनके एलिमेंट्स के उपर बात करते हैं कि इनके अंदर जो भी चीज़े आती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं क्या बोलते हैं पहला बात ध्यान से समझ जीएगा जब यह आप कोई मेंट्राइसेस को क्यापिटल लेटर से इंडिकेट करते हैं और फिर आप एक रक्टांगुलर बॉक्स बनाते हैं जब इसकी अंदर आप कोई भी रॉ लिखते हैं तो वह रॉ अपने आपने इंडिविज्वली काउंट किया जाता है जैसे मान लिया कि आपने यहां पर तीन रॉ लिखा आरवन आरटू और रथी और आपने चार कॉलम लिखा C1, C2, C3 और C4 तो एक सूली में आपने अपने बॉक्स के अंदर तीन होरिजॉन्टल लाइन लिखा फोर बर्टिकल लाइन लिखा इस लिखी जाने वाली लाइनों को हम ओर्डर बोलते हैं ओर्डर कौन से ओर्डर में लिखी जा रही है हम जो यहां पर इसे ओर्डर बोलते हैं इस ओर्डर को अलफाबिट नंबर से इंडिकेट किया जाता है जैसे ध्यान से दिखिएगा ओर्डर ओफे मैट्रिक्स सीधा सा सवाल है कि आपने यहां पर तीन रो लिखा तो हम जैनरली रो को एम सिंडिकेट करते हैं और जो हमने यहां पर चार भर्टिकल लाइन लिखा उस भर्टिकल लाइन को हम कॉलम बोलते हैं और जिसे जैनरली हम सौरी एम से इंडिकेट करते हैं अब सवाल के आता है कि हमारा order क्या निकल के आ रहा है यहां पर हमारा order निकल के आ रहा है aim into n यानि aim into n का मतलब हुआ कि इस matrices में three मैंने blue line लिखा है यानि मैं three row लिखा हूं और फिर मैं इस में 4 औरेंज लाइन लिखा हूँ वह औरेंज लाइन हमारी लेक्या है कॉलम है यानि हमारा ओर्डर 3 एंट्रू 4 ओर्डर है और इस 4 ओर्डर में टोटल जब मल्टिपलाई करेंगे तो 12 मेंबर्स निकल के आते हैं यानि हर एक मेंट्राइस का एक अपना individual order होगा और उस order में हमें elements सीखने होंगे पकड़ने सीखने होंगे कि कितने elements है हमारी particular matrices के अंदर अब एक और सबसी important बात कि जब हमने first row लिखा यहां पर तो यहां पर मैंने देखा कि चार elements आ रहे भाई अगर एक example से आपको मैं यहां समझाओ कि आपने एक A matrices लिखा और उसकी order है 3 into 4 यानि 3 row होंगे 4 column होगा यानि आपने यहां लिखा 2, 4 6 1 row फिर आप यहां लिखा 8, 10, 12 2nd row हुआ है फिर आपने यहां पर लिखा 14, 16, 18 कितने रो हुए 3 row ध्यान से देखे तो R1 R2 R3 क्योंकि हमें 3 row के साथ कितने column बनाने है 4 column column मतलब कौन सा line vertical line तो ध्यान से आप देखेंगे तो आपका यहां पर यह first vertical line बना second vertical line बना और third vertical line बना लेकिन आपको एक और vertical line बनाने होंगे क्योंकि आपने column का order कितना रखा है 4 रखा है तो मानलों मैं यहां लिख दे रहा हूँ 20, 22 और 24 तो यह मेरा चौथा नमबर का vertical line बन के तयार हो गया तो इस तरह हमारा order जो बने matrices के अंदर वो हमारा 3 is to 4 बना मतलब आपके जो यहां पर यह आपके जो यहां पर यह वाला जो line बना horizontal वो one line बना second horizontal line बना third horizontal line बना और मैं पहले ही बता चुका हूँ horizontal line को हम क्या बोलते हैं raw बोलते हैं लेकिन ध्यान से देखें तो हमारे पास एक, दो, तीन और चार चार vertical line बना और यह चार vertical line आपके लिए column पढ़ा जाएगा लेकिन अब सवाल है कि approach भासा में मोटा मोटी भासा में हमने इसको order डाल दिया M into N M बोले तो raw N बोले तो column और 3 into 4 का मैंने order बना लिया लेकिन हर order में हर raw में हर column में जो member आ रहे हैं जैसे हमारा यहां पर member जो आ रहा है वो 2 आ रहा है इस 2 को क्या बोलेंगे individually 2 को क्या पढ़ेंगे यहां जो 4 आया इसको individually क्या पढ़ेंगे यहां हमारा 6 आया इसको individually क्या पढ़ेंगे इसके बारे में अब हम थोड़ी चर्चा करते हैं जब भी आप कोई matrices कितने भी order का लिखेंगे उसके अंदर आने वाले हर element हर entry को एक identity दी जाती है एक पहचान दी जाती है इसका पहचान क्या है इसका identity क्या है हमें यह जानना जरूरी है तो जैसे मैंने भी बोला यही same order उपर में लिखा हुआ है यहां पर 3 into 4 order अब यहां पर जो हमारे पहले order आ रहे हैं जो मेरा पहला row आ रहा है और यहीं से मेरा पहला column भी start हो रहा है यहां से horizontal line भी जा रही है और यहां से हमारे vertical line भी आ रही है तो यहां पर जो हमारा यह number लिखा हुआ है हमारा जो यहां पर जो element आएगा जो इस example के coding 2 आ रहा है जो मेने matrices नीचे समझाने के लिए बनाया है उसको जो पहला member 2 आ रहा है इसे हम एक identity देते हैं A11 के नाम से A11 का मतलब क्या हूँ कि यहां से हमारा पहला horizontal line start हो रहा है और यहीं से हमारा पहला vertical line start हो रहा है तो यह वाली जो 1 है वो horizontal line को represent करती है और यह वाली जो 1 है यह vertical line को represent करती है तो हम ऐसा कह सकते हैं कि यह वाला जो horizontal line है यहीं हमारा बन जाएगा raw और यह जो हमारा vertical line है यहीं हमारा बन जाएगा column यानि हम कह सकते हैं कि जो हमारा A11 जो हमारे लिए 2 है वो हमारा फास्ट रॉ एंड फास्ट कॉलम का निम्बर है इसी तरह हर एक एलिमेंट की एक आइडेंटिटी दी जाएगी तो इसे अब हम नीचे फ्रेस लिखते हैं और चीजों को समझते हैं देखिएगा अगर मैं बात करूँ टू का तो टू मेरा आइडेंटिटी ये वन वन में आता है वन वन का मतलब आपने समझा वन मतलब यहीं से स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट रॉ और फिर वन का मतलब यहीं से अमरे स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट कॉलम तो one one एक identity है two member का two elements का कि आप first row first column के member है अगर मैं इसी तरह इस four की बात करूँ तो four की identity दी जाएगी a one two मतलब one जो है वो first row को represent करता है क्योंकि गौर से देखिए ये हमारा चल रहा है horizontal line यानि हमारा ये one है ये raw है या इसे अब horizontal line भी बोल सकते है हमारा ये जो one है ये भी हमारा first row है या इसे अब horizontal line बोल सकते है यानि four जो है वो अभी भी first row का ही member है लेकिन four का नीची अगर आके देखा जाए तो four से नीची मेरा second column start होता है तो हमारा four जो है वो हमारे लिए second column बनेगा second column का पहला member बनेगा कि यहां से second column start हो जाए यानि हम इसे बोल सकते है four के identity है first row का member है वो हाया ना अच्छा ध्यान से देखे तो इस one two का दो meaning आता है यह हमारा first row के अंदर आता है क्योंकि हमारा चल रहा है कौन सा लाइन horizontal लाइन ध्यान से देखे तो यह first row का कौन सा member है second member है इसे अगर एक तरीका से और समझाया जाए one two को तो यह हमारा first row के member के साथ साथ second column का भी पहला member है जहां से second column स्टार्ट होती है अगर उसी तरह मैं six को ले लूँ और six का identity one three लिखो इसका मतलब यहां पर one का मतलब हुआ कि यह first row का ही member है अगर मैं इस three की बात करूँ तो यहां से हमारा column number three start होता है यह आप ऐसे भी बोल सकते हैं one और three के बारे में कि first one का मतलब हुआ कि यह first row का member है मैंने first row में आता है और three का मतलब क्या है कि यह first row का third member है ध्यान से देखे तो यह first row है यह पहला member है यह दूसरा member है तीसरा member है आप इसे ऐसे भी समझ सकते हैं बड़ जैनरली भाहसा में जो समझाया जाता है वो यही कहा जाता है कि one three का मतलब क्या हुआ कि first row और third column महां से start हो रही है तो third column का member है उसी तरह अगर मैं twenty की बात करूँ तो twenty की identity one four लिखी जाएगी one का मतलब मेरा निकल के आया कि यह first row का member है और four का मतलब हुआ कि यहां से हमारा fourth column start होता है लेकिन आप इस एक तरह से और समझ सकते हैं क्या one four की meaning यह आप first row के अंदर आ रहे हैं और यह first row का कौन सा member आ सकता है चौथा number member है अगर आप count करके देखें तो आज आएगा one two three और four लेकिन जैनरली जो दुनिया पढ़ाती है वो यह कहती है कि one four का मतलब हुआ फर्स्ट रो और चौथे कॉलम हुआ से start होते हैं तो आपको identity साय देरे देरे समझ में आ रहा होगा कि matrices के अंदर आने वाले हर एक elements का एक identity होती है अगर मैं second row में चलू जहां पर 8, 10, 12 और 22 लिखा हुआ है 8, 10, 12 और 22 क्योंकि यह second row के अंदर आते हैं ति इसकी identity a to one लिखा जाएगा इसका मतलब two का मतलब यह हुआ कि यहां से हमारे start हो रहा है second row और one का अगर मिनिंग देखा जाए अगर one का मिनिंग मैं ऐसे देखूं vertical line में तो यह हमारा first column का member है कौन से column का member है first column का member है तो यहां पर जो हमारा one की मिनिंग निकल के आती है वो यह indicate करता है कि यह हमारा first column का member है बट अब इस एक तरह से और समझ सकते हैं two one का मतलब two का मतलब हुआ कि यह second row का member है और second row का member है और first का मतलब हुआ कि second row का यह first member है क्योंकि जब मैं second row लिखूंगा तो 8 उसका first member होगा और 10 उसका second member होगा तो हर एक identity का आप दूनों तरह से मिनिंग चेक कर सकते हैं रो के भी recording और column के भी recording तो इस तरह अगर मैं सारे का identity लिखना चाहूं तो 10 का identity A22 हो जाएगा 12 का identity A23 हो जाएगा और 22 का identity A24 हो जाएगा मतलब यह two का यहां जो मतलब निकल के आ रहा है यह जो हमारे two के मतलब यहां और meaning जो निकल के आ रहे हैं यह सारे two जो है वो second row को indicate कर रहे हैं लेकिन यह जो यहां पर हमारे one, two, three और four जो अलग अलग निकल के आ रहे हैं यह सारे का सारा हम को column के बारे में indicate करता है तो इस तरह हर matrices के अंदर element के एक identity होती है उस identity को नंबर में लिखा जाता है row और column की according अब इतने बड़े matrices को जो आप three order four या two order two आप देखिए कि order कितने कैसे लिखे जाते हैं अगर सिर्फ मैं इसमें one लिखता हूँ तो यह one order one का matrices है नहीं one row one column अगर मैं एक b matrices ले लेता हूँ जिसमें two, four, six और eight लिखता हूँ तो यह मेरा two into two order का matrices है अगर मैं c बराबर एक matrices ले लेता हूँ जिसके अंदर मैं लिख देता हूँ a, b, c, d, e, f, g, a, 4, i तो यह three into three का order का matrices है अगर मैं एक matrices d ले लेता हूँ और लिखता हूँ four और eight, seven और ten और twelve और fourteen तो इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो three into two order का matrices है क्योंकि इसमें आपके horizontal line कितने बने है तीन और vertical line कितने बने है दो तो जो मेरे horizontal line होते हैं उसे हम raw बोलते हैं और जो मारा vertical line होता है उसे हम column बोलते हैं और इसे हम इंडिकेट करते हैं रो को M से और फिर इंडिकेट करते हैं हम कॉलम को N से और इसे ही हम सौर्ट में M into N लिखते हैं तो इतने बड़े मेट्राइसेस को एक सौर्ट लैंगविज में लिखा जाता है आप उसे समझिएगा यहां पर जो हमने A11 या A12 या A13 जो आइडिन्टिटी दिया हर एक एलिमेंट्स की बारे में वहां पर इस वाले को रो बोलते हैं और इस वाले को कॉलम बोलते हैं अब कमबाइंड करके थो हम ओडर लिखते हैं 3 into 3, 3 into 2, 2 into 3, 1 into 1 लेकिन इस ओडर की अंदर जितने अलिमेंट्स आते हैं उनकी जो नमबर होते हैं उस नमबर को रो को जेनरली आई से इंडिकेट किया जाता है और कॉलम को जेनरली जे से इंडिकेट किया जाता है यानि जैसे मैं अगर A11 लिखता हूँ तो इसके जगा पर मैं A, I, Z लिख सकता हूँ अगर जैसे मैं यहाँ पर A12 लिखता हूँ तो मैं इसके जगा पर A, I, Z लिख सकता हूँ अगर मैं जैसे A13 लिखता हूँ तो यहाँ पर मैं A, I, Z लिख सकता हूँ और ध्यान से दिखिए इन तीनों ही रो के नंबर जो A11, A12 और A13 के नाम से लिखे जा रहे हैं ये रो हैं भले हम कॉलम में लिख दिये हैं समझाने के लिब अग्चुली के है रो है तो इनमें आई जो है आपका कॉंस्टेंट है आप देखेंगे तो I की वेलू जहां पर भी तुम्हें दिखेगी आप लोग को दिखेगा वो 1 ही दिखेगा जो चेंज हो रहे हैं वैलू वो जे का वैलू चेंज हो रहे हैं और जे हमारे लिए कॉलम नंबर होता है तो यहां पर हम मैट्राइसिस को एक सौट लेंगवज में लिखते हैं मैट्राइसिस ए बराबर A, I, J into M into N यह M और N जो है होल मैट्राइसिस का होल मैट्रिक्स का ओर्डर नंबर बताता है लेकिन यह अंदर में जो आई और जे आई हुए हैं यह individual जो elements होते है उन elements की यह raw और column बताते है तो उमीद करता हूँ कि आपको अच्छे से clarity आ गई होगी मैट्राइसिस का definition कि उसके definition क्या है उनके element को कैसे represent करते हैं पूरी order को कैसे represent करते हैं कौन से line को क्या बोला जाता है horizontal line को हम generally बोलते है raw और vertical line को हम generally बोलते हैं column और उतने बड़े मैट्राइसिस को हम sword form में A, I, Z, aim into an order में दिखाते हैं तो इसको यहीं पे खतम करते हैं पर नम इंट्रेस्ट पैदा हो थैंक्यू तो पैँ